नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप आए मिनोगुपता कीचन में और मिनोगुपता कीचन में आपका खोखो स्वागत है दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं हरी मिर्ची का अचार जो सभी को बहुत पसंद आता है जब हम धाबे में जाते हैं रेश्टोरेंट में जाते हैं जो हमें पूरी के साथ बटूरे के साथ कुल्चे के साथ खाने को मिलते हैं आज वो ही अचार मैं आपको घर पे बताऊंगी आप लोगों ने बोला था कि मिर्ची का अचार आप बताए तो चलिए इसे आप रख भी सकते हैं बनान के और मैं बहुत ही अलग तरीके से आज आपको बताऊं कि जो आपको बहुत पसंद आने वाला है दोस्तों ये देखिए हमने यहाँ पर हरी मिर्ची लिये जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है पूचके सुखा लिया है और यह थोड़े हलके रंग की होती है जो थोड़े कम तीकी होती है और जो गहरे कलर की होती है वो जादा तीकी होती है आपको जो अगर तीखा जादा लेना है तो आप तीकी जादा ले ले और इनके उपर की हम सारी डंड में भी बना सकते हैं लेकिन साबूत दोस्तों इतनी खाई नहीं जाती है घर के अंदर, और जो है इसके अंदर हम बीज बीज निकालना जब हम घर में कोई चीज बनाते हैं तो साफ सुतरी और कुछ देख रेक के बनाते हैं तो घर में इस तरहें चोटी चोटी खाई भी जाती है लेकिन टेश्ट वही आयगा दोस्तो जो हम ढबे वाली मिर्ची खाते हैं टेश्ट वह आयगा लेकिन सिरफ हम कटिंग दूसरी तरह से कर देते हैं ताकि घर में आसानी से एक एक पीज उठा करके खा सकते हैं जैसे मैंने कहा था कि बीज हमें नुकसान करते हैं तो हम इन में से बीज देखिए अलग कर देते हैं जो करती कम तिक ही लगे कि और हमारी जम खाने खाते हैं और फिर हमें जलन लगती है पेट के उपर वो जलन भी नहीं होगी, क्योंकि बीच की से ही हमें जलन होती है, हम ये बीच को कर देते हैं, अलग ये हम नहीं डालेंगे, इसे हम फैंक देते हैं, देखिए बहुत ही चटाकेदार, लबापदार ये अचार बनने वाला है दोस्तों, ये देखिए हमने इसके अंदर डाल द जितनी आपकी मिर्ची है और वन थोट चमच हम डालेंगे इसके इंदर हल्दी का पावडर इसे हम मिक्स कर देते हैं और आप देखेंगे इसे मिक्स करने के बाद इसमें काफी सारा पानी आ जाएगा और नमक की वज़े से इसमें पानी आ जाएगा और यह बिल्कुल पीली- और काली भी नी पड़ेगी ऐसी मिर्ची अगर आप बना देते हैं तो काली भी नी पड़ेगी और हमेशा यह देखने में भी अच्छी लगेगी पिली-पिली और बिल्कुल सौफ्ट अच्छी खाने में आप देखें इसे हम रख देते हैं दो घंटे के लिए और कम से कम आप दो घंटा रखे अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे पूरी रात भी रख सकते हैं यह है राई के दाने काली वाली राई होती है हमने एक चमच लिया इसे और एक डालचीनी का टुकड़ा है आधा इंच से थोड़ा सा जादा डालचीनी का टुकड़ा है दोस्तों इसमें अंदर जो फ्लेवर है बहुत अच्छा उभर करके आता है और अब इसमें डाल देते हम काला नमक थोड़ा सा इसके अंदर हम काला नमक डालेंगे और इसे पीस लेंगे बिल्कुल बारी पीस लेंगे इधर देखिया हमारी मिर्ची को 2-5 घंटा हो चुकी है और दे मसाला इसमें तो छोड़ा कम मसाला आगा किन डालें या क्षारह उनते डाल है जब टक आपको अच्छे से मिक्स करना है देख लीजी कितनी बढ़िह लग रही है और देखने में बहुत कितनी चमक आ गई है बहर उसके ऐसे 血ल के बगर उसके वीदेखे का नी बग रगी थोड़ी देर बाद राई खटी हो जाएगी उसके बाद तो मजा ही देखे कितने अच्छा हैगा और इसके अंदर हम एक नीबू डाल देंगे निखटा आप अपने स्वात के अकोड़िंग डालेगे मेरे पास थोड़ी सी मिर्ची है तो मैं यहां पर एक नीबू डाल रहे ह और देख लीजेगा नीबू खट्टा आप पर हिसाब से डाल दीजेगा बड़ा चोटा नीबू भी होता है इसे अब हम मिक्स कर देंगे देखे देखे दोस्तों बनाते बनाते कितनी अच्छी इसके अंदर खुसबू आ रहे हैं बहुत ही यह स्वादिष्ट लाज जबा करके दोस्तों आपको कैसी लगी यह जरूर कमेंट करके बताईए उर हमारी वीडियो आपको कैसे लगते यह यह बताया करें जब आप कमेंट्स करते हैं तो हमारा होसला बढ़ता है आप हमारा होसला इस तरह ही बढ़ाते रहिए का मेरा और इस तरह मुझे सपोर्ट करते रहिएगा मुझे आपके कमेंट्स की और जो लाइक करते हैं जो जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उनको तही द झाल झाल जाओ झाल झाल झाल, झाल झाल करो झाल